हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आ रहा था कि चाणक्य नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी जो कि patna में है उसके ऊपर वीडियो बनाए। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए चाणक्य नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी पे वीडियो बना रहा हूँ। इसमें मैं आपको सारी डिटेल बताऊंगा जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। जैसे इसमें सीट कितने हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, फ़ी क्या है, हॉस्टल मिलता है या नहीं, यह सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने रहें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं चाणक्य नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी जो कि patna में है। ये और सबसे पहले तो आप ये समझिए कि ये जो भी जितने भी नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी है ये अप्रॉक्स इंडिया में पच्चीस लॉ यूनिवर्सिटी है, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी, जिसमें एक सिर्फ दिल्ली को छोड़ के, दिल्ली मतलब दिल्ली नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी को छोड़ के, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली को छोड़ के बाकी सब जो है clat के थ्रू एडमिशन होता है। clat क्या होता है? clat ये होता है कि कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट, जो कि एक एग्ज़ाम होती है, उसके बेस में उसके मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको ये nlu जितने भी पच्चीस nlu हैं इसमें से आपको आपके मार्क के अकॉर्डिंग कोई भी एक सीट मिलता है। तो स्टार्ट करते हैं कि clat मतलब इसमें आप एडमिशन कैसे लेंगे। तो clat एक टेस्ट लेती है। तो clat टेस्ट लेने का जो क्राइटेरिया है ये upper age limit, age limit कुछ भी नहीं है। कैंडिडेट को टेन प्लस टू में forty five percent general O B C वालों के लिए और forty percent S C S T के लिए परसेंट ट्वेल्थ में आपके होने चाहिए। और अगर आप जैसे अगर clat का ये है कि clat जो है, जैसे मान लीजिए कि दो हज़ार तेईस वाला जो clat था वो दो हज़ार बाईस में दिसंबर में फॉर्म एग्ज़ाम हो जाता है। मतलब जैसे अब आप, आप दो हज़ार तेईस अभी चल रहा है, जून का महीना है, तो दो हज़ार चौबीस वाला जो है वो दो हज़ार तेईस के अगस्त अप्रैल तक फॉर्म आता है और दिसंबर में एग्ज़ाम हो जाता है। तो अगर आप दो हज़ार चौबीस में ट्वेल्थ का एग्ज़ाम देंगे तो आप वो जो फॉर्म है वो अभी भर देंगे। अभी फॉर्म आएगा अगस्त या सितंबर में फॉर्म आ जाता है, फॉर्म आप अप्लाई कर देंगे तो जाके आप दो हज़ार चौबीस वाले बैच के लिए आपका एंट्रेंस जो कि दिसंबर में आठ दस दिसंबर के आसपास हो जाता है। तो इसका जो एडमिशन होता है clat के बेस होता है। तो clat के लिए प्रिपरेशन कीजिए और आपका जैसा मार्क्स होगा उस हिसाब से आपको कोई भी इंडिया के पच्चीस लॉ नेशनल लॉ कॉलेज में कोई भी आपको मिल जाएगा, या फिर जो आप प्रेफरेंस डालते हैं at the time of form filling तो उस अकॉर्डिंग आपको वो मिल जाता है।
अब सेकेंड बात करें कि इसमें सीट्स कितनी हैं, तो सीट्स की बात करें तो हम उसका ऑफिशियल वेबसाइट पे भी हम ब्राउज़र दे उसके एडमिशन इसको देख रहे हैं तो उसमें आपको सीट्स बता रहे हैं। देखिए यहाँ पे दो कोर्स होता है, एक B L L B honours जिसमें सिक्सटी नाइन सीट्स है, एक होता है B B L L B जिसमें भी सिक्सटी नाइन सीट्स है। मतलब दोनों में सिक्सटी सिक्सटी नाइन सीट्स है और सिक्सटी सिक्सटी नाइन सीट के के लिए ही एंट्रेंस यहाँ पे होता है। उसके बाद हम इसकी बात करें कि फ़ी क्या है, तो फ़ी आप देख लो, फ़ी मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा है लॉ के लिए। अगर आप clat के थ्रू जा रहे हैं, अगर आप टेन प्लस टू है और आपके माइंड में पहले से ही है कि आपको लॉयर बनना है या लॉ फील्ड में जाना है, तो आपके लिए nlu जाना बहुत बेस्ट है। अगर आपको कोई भी nlu मिल रहा है, ये ज़रूरी नहीं कि patna ही में चाणक्य लॉ कॉलेज ही मिल रहा है, कोई भी nlu मिल रहा है किसी भी शहर का, तो आप वहाँ जाएं। nlu मतलब आप लॉ के लिए नेशनल लेवल का यूनिवर्सिटी होती है, नेशनल लेवल के कॉलेज होते हैं, तो इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है इंडिया में, तो इस हिसाब से इसकी फ़ी भी थोड़ी ज़्यादा है। जैसे हम इसकी ट्यूशन फ़ी की बात करें तो एक लाख चौदह हज़ार नौ सौ पचास है, ठीक है। अब फॉरेन स्टूडेंट जो इंडिया से बाहर आते हैं पढ़ने, उसके लिए दो लाख निन्यानवे हज़ार सात सौ पचास है। एडमिशन फ़ी पंद्रह सौ है, वो वन टाइम लेते हैं। एडमिशन प्रोसेसिंग फ़ी पाँच हज़ार है। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फ़ी छः हज़ार है। ये मतलब टोटल आपको लगभग लगभग तो आप मान लो कि ती पाँच साल के कोर्स में लगभग लगभग आपका दस लाख रुपए खर्च हो जाएंगे। और इसमें आपको हॉस्टल भी अवेलेबल है। हॉस्टल सबसे पहले प्रेफरेंस मिलता है जो कि patna से बाहर है या bihar से बाहर के स्टूडेंट है उसको। उसके बाद अगर सीट बचती है तो patna के बंदे को भी मिलता है और bihar से जो बिलोंग करते हैं वो उस बंदे को भी मिल जाता है, लेकिन वो डिपेंड करता है कि सीट्स कितनी अवेलेबल है। तो हम इसका देख लें कि आ, आ, कि कितने आ, मतलब रूम डबल सीटेड वाले का अट्ठारह हज़ार रुपये पर मंथ है, मतलब कि हॉस्टल फ़ी है। और सिंगल सीटर का तो वैसे दिया हुआ नहीं। और मेस फी जो है तीस हज़ार पर एनम है, पर एनम है। उसके बाद रिफंडल जो डिपॉजिट होगा वो लाइब्रेरी डिपॉजिट फी पाँच हज़ार, हॉस्टल डिपॉजिट वो दस हज़ार, ये जो होगा वो नॉन रिफंडेबल होगा, ये आपको कभी भी रिफंड नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको ये जन जानकारी थोड़ा भी अच्छा लगा हो या थोड़ा भी आपके लिए कुछ यूज़फुल रहा हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। फिर मिलते हैं दूसरे ऐसे ही किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।